hi friends, मैं आपका दोस्त azmath. आज की अपनी murgi palan की टॉपिक है हज़ार murgi palan। हज़ार नहीं, पहले सौ की बात कर लेते हैं, उसके बाद नेक्स्ट वीडियोस में हज़ार की बात करते हैं। दोस्तों सौ murgi palan में प्योर ओरिजिनल desi murgi palan में कितना खर्चा होता है और कितना income निकाल सकते हो, ये दो इन्फॉर्मेशन होगी। उसके बाद अगले वीडियोस में हज़ार की बात करते हैं। चलो पहले तो ये बात कर लेते हैं सौ murgi palan में income कितना आएगा, पहले ये जानते हैं, उसके बाद तब मज़ा आएगा कि income कितना है, कितना आता है। उसके बाद खर्चा कितना लगता है, वन टाइम इन्वेस्ट कितना रहता है और हमेशा इन्वेस्टमेंट कितनी लगाना है, ये सारी इन्फॉर्मेशन होगी। इसलिए वीडियो एंड तक देखते रहिए, बहुत मज़ा आने वाला है और इन्फॉर्मेटिव भी रहेगा वीडियो। इसके साथ साथ नए हो आप चैनल पे तो subscribe कर लीजिए ताकि मेरे अगले भी वीडियोस आएंगे। तो हम सौ murgi palan से बिजनेस स्टार्ट करना समझ रहे हैं, फिर उसमें income कितना आता है। ओरिजिनल murgi palan में income पाने के लिए दो तरीके से income पा सकते हैं हम। पहला तरीका है, अंडे ले लो, अंडे निकालो, अंडे को बच्चा बनाओ, बच्चा बेचो। ओरिजिनल desi murgi palan का बच्चा अभी मार्केट में सत्तर रुपये से लेके सौ रुपये के बीच में मिल रहा है। भाई हम चालीस में ला रहे हैं, तीस में ला रहे हैं, पचास में ला रहे हैं, वो कौन सा है? तो बहुत सारे भाई आजकल ओरिजिनल desi ही कहकर बेच दे रहे हैं, तो आप कम कीमत के चक्कर में जाकर ला रहे हो, तो वो कितने ओरिजिनल है क्या नहीं है, आगे जाकर आपको वो बड़े हुए के बाद पता चलेगा। बहुत सारे भाइयों को यही दिक्कत आ रही है कि कम पैसों के चक्कर में बहुत सारे ला ले रहे हैं, लाली के बाद बड़े हुए के बाद अरे भाई हमको धोखा दे दिए, बड़े हुए के बाद ओरिजिनल desi नहीं है, अंडों पे नहीं बैठ रहे कहकर शिकायतें आ रही है, तो उसको मारते हैं गोलियां। अभी क्या करते हैं, अपनी टॉपिक पे चलते हैं। अपनी टॉपिक क्या है, income कितना आएगा। फिर सौ murgi palan पाल रहे हैं हम, तो पहला income देखिए, एक तो बच्चा बे-, बच्चा बेचकर हमें income कमाना है और दूसरा वो बच्चे को murgi या मुर्गा बनाकर बेचकर income कमाना है। ये दो तरीके से हम ओरिजिनल desi murgi palan में income कमा सकते हैं। तो फिर अंडे से क्यों नहीं भाई, हम तो murgi सौ murgi palan रख कर कर वो अंडा जो दे रही है murgi, वो अंडे को बेचकर हम income कमा स-, कमाना चाह रहे हैं, तो ये not possible है। और क्यों not possible है मैं अगले वीडियोस में बताऊंगा। अंडे से क्यों नहीं करना है desi murgi palan, ओरिजिनल desi murgi palan, ये मैं अगले वीडियो में बताऊंगा, नहीं तो वीडियो बहुत लॉन्ग हो जाएगा। <coughs> चलो अभी income क्या है, बच्चा बेचना है या murgi या मुर्गा बनाकर बेचना है। फिर सौ murgi कितना अंडा देती है डेली, तीस अंडा देती है। तीस अंडे को हम तीस बच्चा बना लेंगे हैचिंग कर कर, murgi के नीचे डालो या इंक्यूबेटर में डालो। मेरे मेरे कहने के मतलब इंक्यूबेटर छोटा सा ले लीजिए और इंक्यूबेटर में ही डालिए वो तीस अंडा डेली का। तो हम वो तीस अंडे को तीस बच्चा बना ले रहे हैं। भाई तीस का तीस बच्चा निकलेगा क्या, कहकर एक डाउट आएगा, भाई उतना नहीं निकलता होगा। आपका, आपके मुर्गियाँ भी सौ मुर्गियाँ में एग्जैक्ट तीस ही देंगे, कुछ तीस पे तीन दे देंगे, तीस पे पाँच दे देंगे, इस तरह से वो पाँच अनफर्टाइल भी चले गए तो तीस निकलेंगे ना। इस तरह से आइडिया मान लीजिए, मतलब कि एक पॉजिटिव थ्रू पे समझने की कोशिश करिए, नहीं तो नेगेटिव सोचेंगे हम तो कुछ भी कहूँगा तो पूरा गलत ही लगेगा। इसीलिए पॉजिटिव सोचने की कोशिश करिए। तो क्या करेंगे हम, तीस अंडा निकल रहा है डेली का सौ मुर्गी में, वो तीस अंडा इंक्यूबेटर में डाल रहे हैं या मुर्गी के नीचे डाल रहे हैं, तीस बच्चे बना ले रहे हैं। तीस बच्चे बनाकर क्या कर रहे हैं हम, तीस बच्चों को सेल करना है। फिर तो डेली तीस बच्चों का income कितना होता है, सत्तर रुपये भी बेचो आप, कितना हो रहा है, दस एक दिन का कितना हो रहा है, two thousand one hundred rupees होगा, दो हज़ार एक सौ रुपया तीस बच्चों का। एक सौ रुपये को हटा दो, दो हज़ार रुपये ही पकड़ो, दो हज़ार रुपये में महीने का कितना हो रहा है, साठ हज़ार रुपये income हो रहा है। सौ murgi palan से अगर से बच्चा बेच रहे हैं हम तो income कितना आ रहा है, कितना आ रहा है, साठ साठ हज़ार रुपये income कमा सक रहे हैं बच्चे को बेच कर। भाई फिर हमारे पास ग्राहक ही नहीं आ रहा है, बच्चा क्या कहाँ बेचे हम? आप बोलते हो आपके पास यूट्यूब है, आपके पास एडवर्टाइजमेंट है, मार्केटिंग है, आप बेच ले रहे हो बच्चे पर, हम किस तरह बेचे, हमारे पास यूट्यूब नहीं है, कुछ नहीं है, फिर हमारे पास आकर कौन खरीदा हो गया बच्चा, ये भी एक सवाल रहता है। फिर आप क्या कर सकते हो, मार्केटिंग बनाइए दोस्त, आसपास के मार्केटा में बहुत सारे मार्केटिंग्स रहेंगे, आपके इलाके में कहाँ कहाँ मार्केटिंग है ये कर सकते हो आप। दूसरा काम, बच्चा नहीं खरीदेंगे कहकर नहीं रहेगा, ओरिजिनल desi आपके पास 2000 में तीस तीस बच्चे निकल रहे हैं तो 30 बच्चे बड़े होने के बाद कितना income आएगा उसे वो समझाइए। आपके आसपास के खेतों में जो भी वगैरह एक रूम में भी 30 बच्चे पाल लेंगे, वो बड़े हो जाएंगे वो 30 बच्चे, तो 30 बच्चों को लोग बेचेंगे तो 30 बच्चों का पाँच सौ पाँच सौ हिसाब लगाइए ओरिजिनल desi murgi का। मुर्गे भी रहेंगे उसमें, मुर्गियाँ भी रहेंगे, एक एवरेज मुर्गा तो 800 600 इस तरह से जाएगा, मुर्गी भी 400 500 से कम नहीं जा रही है ओरिजिनल desi murgi, तो इसलिए 500 से हिसाब लगाइए, 30 का कितना होगा। फिर वो जो बड़े कर कर अपने पास से लेकर बड़े कर कर बेच रहे उन्हें भी बिजनेस का थोड़ा मजा लग जाएगा, फिर आपके पास आएंगे, लेंगे, बेचेंगे, इस तरह से होगा। इसे सब थोड़ा बाजुक रखते हैं। अभी क्या कर क्या करेंगे फिर आप मुर्गी बनाएंगे, हमारे पास बच्चा नहीं जा रहा है भाई, हम तो मुर्गी या मुर्गा बनाकर बेचेंगे, ठीक है। तीस मुर्गी को, तीस बच्चों को, तीस अंडों को बच्चा बनाते हैं, बच्चे से मुर्गी या मुर्गा या मुर्गी बनाते हैं। आप मुर्गी या मुर्गा बनाना चाह रहे हो तो आपको कितना वेट करना पड़ेगा, छः महीने वेट करना पड़ेगा। छः महीने में मुर्गी या मुर्गा बेचने के लायक हो जाएगा, बेचने के काबिल हो जाएगा। फिर करते हैं income कितना आ रहा है, तीस मुर्गा या मुर्गी का, तीस इंटू थर्टी इंटू फाइव हंड्रेड मारिए, क्योंकि मुर्गा मैं बताया हूँ जैसे कि छः सौ आठ सौ के आसपास में चले जाता है, और मुर्गी तो चार सौ पाँच सौ वैक्सीनेट हो तो पाँच सौ में चले जाती है, बिना वैक्सीनेट हो तो चार सौ तक चले जाती है। तो वैक्सीन करेंगे हम, बेचेंगे मुर्गी मुर्गा बनाकर, मुर्गी या मुर्गा बनाकर, तीस इंटू फाइव हंड्रेड मारिए कैलकुलेशन कितना हो रहा है, सो कितना हो गया है, पंद्रह हज़ार हो गया है। डेली का income ही पंद्रह हज़ार है, तो महीने का कैलकुलेशन करिए कितना होता है, पंद्रह हज़ार इंटू तीस, चार लाख पचास हज़ार रुपये हो रहा है। कैलकुलेशन ओपन करिए होना तो देखिए महीने का income चार लाख पचास हज़ार रुपये सिर्फ कितने सौ बर्ड से स्टार्ट कर रहे हैं हम। तो मैटर सुनने में बहुत अजीब दिखेगा, मतलब भाई सौ murgi palan कर रहे हैं, महीने का चार लाख पचास हज़ार रुपये, क्या मजाक कर रहे हो भाई कह सकते हो आप, बट कितना मुश्किल होगा मालूम।
वो तीस बच्चे ना, वो तीस बच्चों को छः महीने संभालने के लिए क्या वैक्सीन इस्तेमाल करते हैं हम, क्या मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं, बहादुरी यही है। वो तीस बच्चों को किस तरह से हम छः महीने तक संभाल कर रखेंगे और बेचेंगे, उसमें से कुछ डैमेज भी होंगे बट मैक्सिमम हम हंड्रेड परसेंट देकर कितने बच्चे बचा रहे हो तीस बच्चों में से, ये ये इंपॉर्टेंट है। ज़्यादा बोर तो फील नहीं हो रहे हो ना दोस्त? ज़्यादा डिटेल से एक्सप्लेन क्यों करता हूँ मैं? आपको डिटेल से एक्सप्लेन करने से अच्छे से समझ में आएगा। एक और एक एक डिटेल से जब एक्सप्लेन करता हूँ उसमें कई पॉइंट्स आपको बहुत सारे यूज़ में आ सकते हैं। सिर्फ एक ही टॉपिक बोलकर नहीं है, उसमें सारे बहुत सारे टॉपिक्स कवर होंगे जब डिटेल से एक्सप्लेन करता हूँ तो। अभी देखिए दोस्त, डायरेक्ट बताने की कोशिश करता हूँ। हम ओरिजिनल desi murgi palan सौ मुर्गियों से स्टार्ट करना समझ रहे हैं, तो हमें कितने मुर्गियाँ लाना चाहिए? सौ मुर्गियाँ लाना चाहिए, उसके साथ एक पंद्रह मुर्गियाँ लाना है क्योंकि फर्टाइल एग्स निकलने के लिए। तो इसमें सौ मुर्गी में हमें अंडा कितना निकलता है? हर दिन तीस अंडा निकलेगा सौ मुर्गियों में। तो ये तीस अंडे को हम मुर्गी के नीचे डालेंगे या इंक्यूबेटर में डालेंगे, हैचिंग कर कर इसे तीस बच्चा निकाल लेंगे। यानी डेली हमारा तीस अंडा निकल रहा है, यानी तीस बच्चा भी निकल रहा है डेली। तो ये तीस बच्चे को हम डेली के बच्चे को एक ओरिजिनल desi murgi का बच्चा सत्तर रुपये में बिक रहा है आजकल, सत्तर से सौ रुपये में बिक रहा है, पर हम सत्तर रुपये में भी बेचेंगे। तो सत्तर इंटू तीस मारिए कितना होगा? दो हज़ार एक सौ रुपया होगा, two thousand one hundred rupees. एक सौ रुपया डिस्काउंट भी दे देंगे हम तो दो हज़ार रुपये फाइनल रेट लगाएंगे। तो एक दिन का इनकम हो रहा है दो हज़ार रुपये, तो तीस दिन का कितना हो जाएगा ये? साठ हज़ार रुपये। तो ओरिजिनल सौ desi murgi palan कर कर हम बच्चा बेचकर साठ हज़ार रुपये महीने का कमा सकते हैं। एक टॉपिक ये हो गई। ये फिर हमारे पास बच्चा नहीं जा रहा है, मुर्गियाँ मुर्गियाँ बनाकर बेचना है हमको, तो कितना इनकम आएगा उसमें? डेली तीस अंडा निकल रहा है सौ मुर्गी में, तो तीस अंडा तीस बच्चा बना ले रहे हैं हम डेली। तो तीस तीस अंडा डेली, तीस अंडा तीस बच्चा बनेगा क्या भाई? कहकर नहीं है, एक बार समझने की कोशिश करिए। तीस अंडा निकल रहा है तो इक्कीस दिन बाद बच्चा बन जाएगा तीस। तो ये तीस बच्चा इक्कीस दिन इक्कीस दिन लगेगा क्या टाइम? इस तरह से नहीं, आज तीस अंडा निकल रहा है तो ट्वेंटी वन डे पे तीस बच्चा निकल रहा है, फिर कल का अंडा, फिर तो जो बच्चा निकला है उसके अगले दिन ही निकलेगा, तो वहाँ से कंटिन्यू होगा कि वो हर दिन तीस तीस बच्चे निकलेगा। मतलब गैप कितना आ रहा है? सिर्फ ट्वेंटी वन डे आ रहा है, उसके बाद हर दिन तीस बच्चा निकल रहा है आपके फार्म में। तो ये तीस बच्चे को हम क्या करेंगे? छः महीने पालेंगे। छः महीने पालने से क्या है, मुर्गी बन जाएगा, वो मुर्गी या मुर्गा बेचने के काबिल बन जाएगा। तो हम क्या करेंगे, तीस हर दिन वहाँ से छः महीने पीरियड लगेगा। एक बार सौ मुर्गी ला लिए के बाद छः हर दिन तीस अंडे निकलते जाएंगे, तीस बच्चे निकलते जाएंगे, वो बच्चे को मुर्गी बना ले रहे हैं हम, मुर्गी बेचते जाएंगे। हर दिन तीस मुर्गी बेच रहे हैं हम, तो तीस मुर्गी का कैलकुलेशन लगाइए कितना होगा। एक मुर्गी या मुर्गा दो मिलकर रहेंगे, इसलिए एवरेज रेट फाइव हंड्रेड रुपीज़ डाल रहे हैं। ये five hundred rupees into thirty hens और मुर्गा या Murgi तो कितना हो रहा है? पंद्रह हज़ार रुपया डेली का income हो रहा है। तो महीने का कैलकुलेशन करेंगे इसका कितना होगा। डेली का पंद्रह हज़ार निकल रहा है तो महीने का चार लाख पचास हज़ार रुपये income निकल रहा है। तो बच्चे बेचकर हम सौ murgi palan में बच्चा बेचकर हम महीने का साठ हज़ार रुपये कमा सकते हैं। अगर Murgi बेचना है हमें, Murgi बेचकर कितना कमा कमा सकते हैं? चार लाख पचास हज़ार रुपये महीने का कमा सकते हैं। ये चार लाख पचास हज़ार रुपये सुनने को तो अच्छा दिख रहा है, इसके पीछे मेहनत कितनी रहती है और बैकग्राउंड में कितने मुर्गियां रहते हैं, कितने बच्चे रहते हैं, ये बता दूंगा एक बार, ये भी कैलकुलेशन कर लीजिए दोस्त। आपके पास डेली तीस अंडा निकल रहा है तो इक्कीस दिन हैचिंग के बाद हर दिन आपके पास तीस बच्चा निकलते जाएगा। हर दिन इक्कीस इक्कीस दिन रुक कर नहीं, हर दिन तीस बच्चा निकलते जाएगा। ये हर दिन तीस बच्चा जो निकल रहा है, ये तीस बच्चे को आप हर दिन निकलते जाएगा वन एटी टू डेज, मतलब कि छः महीने आपको संभाल कर रखना पड़ेगा। सिर्फ तीस बच्चे को एक सौ अस्सी पे दो दिन संभालना नहीं है दोस्त, आपको ध्यान से गौर से समझने की कोशिश करिए। हर दिन तीस बच्चा निकलते जाएगा, वो हर दिन का बच्चा हम कैलकुलेशन करेंगे, तीस बच्चा हर दिन का एक सौ अस्सी पे दो दिन कैलकुलेशन मारेंगे हम तो देखिए कितना होगा। पाँच हज़ार चार सौ साठ हो रहा है, five thousand four hundred sixty hens और चिक्स रहेंगे आपके पास। तो कहने को तो आपके पास सौ Murgi है, पर बैकग्राउंड में कितने बच्चे आपके पास, कितने मुर्गियां हैं, कुछ पाँच महीने के हो जाए, कुछ चार महीने के हो जाए, तीन महीने के हो जाए, एक महीने का या एक दिन का, इस तरह के पूरे पाँच हज़ार के ऊपर रहेंगे आपके पास, पाँच हज़ार चार सौ के ऊपर। तो इतने बच्चों को संभाल नहीं सककर यहीं पर income नहीं कर कर ड्रॉप हो जाते हैं बहुत सारे भाई, इस अंदाजे को कैलकुलेशन अच्छे से नहीं कर सककर, क्योंकि हम सौ Murgi से तो स्टार्ट कर ले रहे हैं, पर हम जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे तो खर्चा भी उतना बढ़ते जाएगा। मतलब कि हर दिन तीस तीस बच्चों को संभालते जाएंगे, मतलब आज निकली तो तीस बच्चा कल बड़ा होते जाएगा, वो उसे वैक्सीनेशन करना पड़ेगा, उसे मेडिसिन इस्तेमाल करना पड़ेगा, फीड अच्छे से खिलाए खिलाना पड़ेगा, फिर हम वो करते ही रहेंगे, अगले अगले दिन बच्चे आ जाएंगे हमारे पास, इन्हें भी संभालना पड़ेगा। तो ये सारा एक अच्छे से कैलकुलेशन नहीं कर कर बीच में ही ड्रॉप हो जा रहे हैं बहुत सारे भाई। तो हमको ये गलतियां पूरे सीख कर रखना है दोस्त, क्योंकि आगे वाला जैसे कर रहे हैं उन्हें देखेंगे हम तो तभी तो पता चलेगा हमें क्या हो रहा है ये murgi palan में, क्या करना चाहिए हमें कहकर। इसलिए मैं डिटेल से हर वीडियोस में आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। बहुत सारे भाई ऐसे हैं मेरे वीडियोस देखकर करना समझ रहे हैं, अभी तक नहीं करे, तो उन्हें मैं एक ही सजेस्ट करना चाहता हूँ, आप इसी तरह से बिजनेस करिए, सौ मुर्गियाँ ला लीजिए, पंद्रह मुर्गियाँ ला लीजिए, जितना हो सकता है उतना आपके आसपास के फार्मर्स को बेचने की कोशिश करिए। सत्तर नहीं तो नहीं, साठ या पचास में भी बेचोगे तो स्टार्टिंग में कुछ नुकसान नहीं रहेगा उतना आपको। इसीलिए बिज़नेस बढ़ाने के लिए थोड़ा जितना निकल रहा है उतने में भी बेच सकते हैं हम। तो पचास रुपये लगा दीजिए, साठ रुपये, सत्तर रुपये, क्या कुछ भी रेट लगा दीजिए, पर एक एक्सपीरियंस आए तलक सौ Murgi पंद्रह पंद्रह मुर्गों के साथ स्टार्ट करिए, कर कर बच्चा बेचते जाइए जितना हो सकता है उतना। उसके बाद जैसे जैसे एक्सपीरियंस आते जाएगा वो बच्चों को बड़े करते जाइए, बेचते जाइए, पर उसके लिए एक्सपीरियंस बहुत ज़रूरी है दोस्त। अभी बात कर लेते हैं खर्चे के बारे में। सौ मुर्गियों में कितना खर्चा आता है। अगर से सौ Murgi ला रहे हो आप तो उसे वैक्सीनेशन कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ज़्यादा कुछ आपको सिर्फ are to be vaccine एक करनी पड़ेगी। Are to be vaccine तीन सौ पचास रुपये में कुछ मिल जाएगी आप। ये are to be vaccine हर तीन महीने को एक बार करना रहता है दोस्त, इसका अमाउंट छोटा ही रहता है, तीन सौ पचास रुपये तीन महीने में एक बार करना रहता है, इसलिए इसको हिसाब में नहीं लेते। बस अभी ये बात करते हैं कि फीड का खर्चा कितना आएगा। सौ Murgi है हमारे पास तो डेली का कितना खाएगी? डेली दस किलो लगेगा दोस्त आपको फीड डेली सौ Murgi को खिलाने के लिए, यानी हर एक Murgi सौ ग्राम फीड खाएगी। यानी आप कुछ भी डाल दीजिए, मक्का जवारी, या आप क्वालिटी का फीड डालना समझ रहे हो, मतलब कि आप अंडे अच्छा आने के लिए तीस अंडे आने के लिए सौ सौ Murgi में तो आप एक किलो चालीस रुपये में भी खरीद कर Murgi को हर दिन डाल रहे हो, तो दस किलो चालीस रुपये से हिसाब लगाएंगे हम हर एक किलो को तो चार सौ रुपये हो गया। चार सौ रुपये एक दिन का फीड का खर्चा हो रहा है आपको। तो कितना आ रहा है income, कितना आ रहा है? चार सौ रुपये आप फीड में लगा रहे हो, ज़्यादा कुछ और कुछ देने की ज़रूरत नहीं रहेगी इसे, सिर्फ फीड दे रहे हो आप। पानी तो मुफ्त में ही आ जाएगा, आपके नल का हो जाए, बोर का हो जाए, किसी का भी हो जाए। तो डेली चार सौ लगा लीजिए, चार सौ के ऊपर एक सौ रुपये एक्स्ट्रा भी लगा लीजिए, पाँच सौ रुपये आपको खर्चा आ रहा है murgi palan डेली, Murgi पा सौ Murgi में डेली का खर्चा पाँच सौ रुपये रह रहा है, पाँच सौ रुपये। और ओरिजिनल desi पालन कर रहे हो आप तो लाइट डालने की भी ज़रूरत नहीं है। मैं अभी तक लाइट डालता भी नहीं हूँ मैं यहाँ पर फार्म में, क्योंकि ओरिजिनल desi है ना, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। लाइट लाइट रहना ही कहकर ज़रूरी नहीं है, रात में तो लकड़ियों पे चढ़कर बैठ जाएंगे, इसलिए डेली पाँच सौ रुपये हम खर्चा कर सकते हैं सौ Murgi में। तो हर दिन दस किलो खा रहे, तो income कितना आ रहा है हमें? तो डेली का income तो मैं पहले ही बता चुका हूँ वीडियो के स्टार्टिंग में, मतलब कितने बच्चे, तीस बच्चे को हम डेली बेच रहे हैं, तीस अंडे निकल रहे हैं, तीस बच्चों को हैचिंग कर कर बेच रहे हैं। Murgi के नीचे बिठा रहे हो आप तो कुछ भी मतलब कि कुछ भी खर्चा ही नहीं लगेगा। अगर इंक्यूबेटर में डालोगे तो करंट का बिल थोड़ा सा ऐड कर लीजिए, उसमें सौ रुपये ऐड कर लीजिए, ठीक है। जो वो चार सौ रुपये दाने को जा रहे हैं, फीड को जा रहे हैं, और सौ रुपये हैचिंग करने के लिए जा रहे हैं, समझ लीजिए करंट का बिल, ठीक है। सौ रुपये मतलब महीने को कितना हो जाएगा, तीन हज़ार रुपये हो जाएगा, ठीक है। वो तीन हज़ार रुपये महीने का करंट का बिल समझ लीजिए। इसीलिए डेली का सौ murgi palan में सौ पाँच सौ रुपये खर्चा आएगा और income कितना आ रहा है हमें, दो हज़ार रुपये आ रहे हैं। पाँच सौ रुपये हम Murgi को लगा रहे हैं तो दो हज़ार में से पाँच सौ निकालेंगे तो पंद्रह सौ रुपये जेब में आ रहे हैं। इसलिए income तो कंपलसरी है दोस्त, पर आपको बच्चा बेचने की मार्केटिंग बना लेना है। अगर से नहीं भी जा रहा है, थोड़ा थोड़ा कर कर बच्चा बढ़ा लीजिए। आप खुद ही से वैक्सीन कर कर, मेडिसिन कर कर अच्छे से बना लीजिए, टेक्निक्स यूज़ करिए। मेरे प्लेलिस्ट में बहुत सारे वीडियोस है, वो वीडियोस आपको बहुत कुछ सिखा देंगे, इसीलिए प्लेलिस्ट पूरी चेक करिए। तो खर्चा देख रहे हो आप, इनकम भी बता दिया हूँ। इस तरह से murgi palan करिए। अगले वीडियोस में और भी बहुत कुछ जानकारी दूंगा, इसलिए वो वीडियोस आने के लिए subscribe ज़रूर कर लीजिए और इसके साथ साथ बेल आइकॉन की घंटी भी दबा लीजिए। और पसंद आए तो दिल से लाइक भी मार दीजिए, उससे मुझे बहुत खुशी मिलती है। Thank you so much, have a nice day.